इतने दिनों तक What If के हरेक एपिसोड शुरूने से पहले मैंने कहा है क्या होता अगर ये होता, क्या होता अगर वो होता पर अगर सुप्रिंग स्ट्रेंज मल्टिवर्स पर इंटर्वीन करता तो क्या क्या होता, वो इमेजिनेशन से भी बाहर है एनवार्टिव सीजन 2 के फाइनल एपिसोड में हमें उससे भी क्रेजी चीज़े दिखा कहानी शुरू होता है वहीं से, जहांपे पिछले एपिसोड खतम हुआ था नहीं देखा है तो देख ले ना सुप्रीन स्ट्रेंज कार्टर से फूचती है कि तुम अब क्या करने का सोच रही हो कार्टर बताती है मुझे अब मेरे यूनिवर्स में पहुचना है अगर तुम मुझे पहुचा सकते हो तो बहुत महरबानी होगी स्ट्रेंज बताता है अफकोर्स तुम मेरे दोस्त हो पर उससे पहले मुझे तुमारी एक छोटा सा हिल्प चाहिए अगर कर दो तो फिर मैं तुम्हें भेज दोंगा वापस दिन स्ट्रेंज उसे अपने कैसल में ले आता है जो की उनिवर्स किलर है काटर ये सब देखके अपने दोस्त के लिए बहुत खुश होती है और कहती है लगता है तुमने अपने गलतियों से सीखके खुद को पनिश करने के लिए एक हीरो का काम चुना है स्ट्रेंज बताता है हाँ मुझे कुछ करना तो था ही देन स्ट्रेंज काटर को एक रूम में ले आता है जहांपे वो काटर को अपने एक प्रिजन से भागी हुए लड़की को पकरने बोलता है काटर कहती है तुम तो मेरे से ज्यादा स्ट्रॉंग हो तो फिर तुम क्यों नहीं जाते Strange बोलता है अगर मैं उसे पकरने जाओ तो वो मेरे presence को immediate भाप लेगी और तुम जाओ तो वो उसे पता भी नहीं चलेगा Carter देन उस डोर से दूसरे universe में चली जाती है Strange उसे इन्फॉर्म करता है कि इस universe में Peggy and Steve के war में death के बाद Hydra ने पुरे world पे कबजा कर लिया है Carter आगे बरती है पर अचानक उसके उपर कोई super speed से हमला करता है दिन Carter जब हमने position एनलाइस करने के बाद उस पे attack करती है तो हमें पता चलता है वो और कोई नहीं है वो Kahori है Kahori shield को रोकती हुए कहती है वो कोई दुश्मन नहीं है दुश्मन तो वो है जिसके इशारे पे Carter यहां पे आई है जिन अचानक Strange Porter खोलके उनको Castle में ले आता है Strange जल्दी से Kahori को freeze करने का कोशिश करता है पर Kahori Carter को सब बता देती है कि Strange यहां पे किसी भी Universe Killer को पकरने नहीं आया है उसने तुमसे जूट बोला है उसने एक force create किया है अपने Universe को फिर से create करने के लिए जहां पे वो ना ही सिर्व Universe Killer बलकि बेश्ट Heroes, Universe के Saviors को भी डालने का कोशिश कर रहा है देन Strange के अटेक के बीच में आके Carter Kahori को बचा लेती है और Strange को समझाने का कोशिश करती है कि वो अपने गलतियों को जानने के बाद भी इतना पागलपन कैसे कर सकता है Strange उसे पूछता है अगर Christine की जगा आज Steve होता तो तुम ऐसा क्या नहीं करती Carter बोलता है नहीं कभी नहीं क्योंकि Steve ये कभी नहीं चाहेगा देन फिर से Strange Kahori पर अटेक करता है Carter Strange को रोकने का कोशिश करती है पर कुछ नहीं कर पाती आइडिया लगा के Carter सारे कैध हुए यूनिवर्स किलर्स एंड हीरोस को अजाद कर देती है एंड उसके वज़े से Strange का ध्यान भटक जाता है एंड Kahori Carter को लेके वहाँ से भाग जाती है Kahori Carter को बताती है कि उन्हें Strange के फॉर्ज को तोरना होगा तब ही सामने वो देखते हैं कि Zombie की पूरी आर्मी उनके तरफ आ रहे है क्योंकि उनको लीड कर रही है Zombie Scarlet Witch दिन Kahori अपने पावर से Scarlet उससे लरने लगती है एंड काफी ज्यादा डॉमिनेट करती है एंड उसे कहीं दूर टेलिपोर्ट कर देती है अचानक पूरी Zombie आर्मी रेट से ग्रीन हो जाता है क्योंकि वहाँ पे आचुकी थी Goddess of Death Hilla Hilla सबको Kneel Down करने बोलती है और वहीं पे अचानक I am Asgard's Doom बोलते हुए सर्टर एंटरी करता है दोनों एक दूसरे के आर्च नेमेसिस को देखते है और हमला कर देते है और वहीं पे मौका देखके Kahori अन काटर भाग जाती है अचानक उनके सामने Portal से Thanos का एंटरी होता है जो अपने Infinity Stones से काटर पे हमला करता है और पीछे से कोई Snap करता है जिससे Thanos अचानक धूल बन जाता है स्मोक हटते ही उन्हें दिखता है Infinity Killmonger काटर पीछे हटती हुए कहती है उन्हें Killmonger से Stones छीनना है तबी Kahori अपने Power से Killmonger को उसके Seals से निकालके Portal के तुरू वहाँ भेज देती है जहाँ पे बाकी Characters एक दूसरे से लर रहे थे वहाँ हम Literally Mad Craziness देखते है क्योंकि सारी Universe के Characters एक दूसरे से लर रहे थे इवेन Thor versus Thor भी दूसरे तरफ काटर Infinity Stones को Ultron के Armor के साथ वील कर लेती है जल्दी से पहुंचती है Forge Room के पास जहाँ पे Strange आचुका होता है Strange कहता है तुम्हें पता है न मैंने इस सूट के विल्डर्स को हराया है काटर कहती है हाँ पर उसके अंदर कभी भी मैं नहीं थी देन काहोडी के साथ कैप्टेन अपने शील्ड को पावर स्टोन से चार्ड करके Strange पे अटेक करती है एंड Strange को इस बार वो लग जाता है Strange तीन बड़े मॉंस्टर से उन पे हमला करता है एंड उन से लरने लगता है देन Strange काटर के उपर चार्ज अप बलास्ट करता है पर काटर उस अटेक को पावर स्टोन से एब्जॉर्ब करके फॉर्ज पे रिडायरेट करती है Strange कहता है ऐसा मत करो फॉर्ज अंस्टेबल हो जाएगा काहोडी अपने तरफ से हर एक मुमकिन कोशिश करती है काटर को सपोर्ट करने के लिए तब Strange अपने क्लोन क्रेयेट करता है और उन पे रिलीस कर देता है और इससे आइडिया लेके रियलिटी स्टोन से काटर भी ऐसा ही करती है जिसके वजे से काटर धीरे-धीरे Strange के क्लोनस पर डॉमिनेट करने लगती है Strange गुसे में सब को तितलियों में बदल देता है और पेगी को उस जगा ले आता है जहां पे Super Soldier Experiment शुरू हुआ था Carter को लगता है जो अभी हो रहा था वो बस शाद उसका Imagination था Steve को देख के वो बहुत खुश हो जाती है पर अचानक वो उस जगे पे एक तितली को नोटिस करती है जिससे उसे पता लग जाता है कि ये बस एक Illusion है और Steve के मुँपे एक जोर से पंच करता है जो Actually में Supreme Strange होता है Carter उसे फिर से समझाती है कि Christine के बदले इतने सारे Heroes and Villains को Sacrifice करना Worth It नहीं है ये सब हरेक उनिवर्स में है पर तुम एक ही हो अपने जिन्देगी को ऐसे बरबाद मत करो Strange कहता है हाँ बिलकुल सही और वो सब को Forge Room पे टेलिपोर्ट कर देता है सारे Character वहां से गिर रहे होते हैं पर काहोरी अपने Power से फिर से उन्हें Portal के पास ले जाती है Strange काहोरी को एक Stone में Lock कर देता है जिसके वो जिसे वो लोग फिर से वहीं पे गिरने लगते हैं Carter तबी दिमाग लगा के Time Stone से Time को Reverse करती है पर Strange भी अपना Time Stone निकाल के उसे Nullify कर देता है जिसके वज़े से बाकी Characters समझ जाते हैं वो अब नहीं बच सकते इसलिए Thor अपना Mion Lear, Hilla अपना Crown, Cosmic Hulk का Variant, अपना Cosmic Sword, Win Woo अपना 10 Rings और बाकी सारे भी अपने Weapons दे देते हैं काहोरी M मौके पे Stone को Break करके निकलती है और सब की नीचे Portal खोल देती है जिसके वज़े से सब बच जाते हैं Carter then Hilla का Crown और हलका Sword विल्ड करती है जिसके वज़े से उसके पास भी Weapons Control का Power आ जाता है काहोरी 10 Rings और मियौल निर को विल्ड करती है जो प्रूव करता है काहोरी वर्दी है And then वो दोनों बहुती गंदे तरीके से Strange पे Dominate करते हैं Strange हारने लगता है इसी वज़े से Strange अपने Ultimate Monster फॉर्म में आ जाता है जिसके वो जैसे अब मार खाने का मौका था Carter और काहोरी का क्योंकि वो जो भी Strange पे फेक रहते Strange उसे एब्सॉर्ब करके और भी स्ट्रॉंग बन रहा था इसी के बीच Carter का सूट उससे अलग हो जाता है जिससे Infinity Stones भी बिखर जाते है Strange अपना Ultimate Attack उन पे करने ही वाला होता है पर Carter एक आखरी कोशिश करती है विदाउट एनिटिंग जो कि एक डम मूफ था पर देन का होरी अपने Power से Infinity Stones को Carter के हाथ में दे देती है जिसके Collide में Strange के अंदर से Monster बाहर निकल जाते है Carter Strange को फिर से कहती है Strange, कृष्टीन ये कभी भी नहीं चाहेगी ये पागलपन बंद करो पर पीछे से वो Monster कहते है पर हम चाते है दिन फिर से वो Monster Strange पे कंट्रोल ले लेता है और Carter को लेके Forge में गिरने लगता है Carter जैसे दैसे करके उस Monster से पीछा चुडाता है और कूत के एक लेच पकर लेती है वो Monster अटैक करने ही जाता है पर हम देखते हैं Strange का Consciousness उस Monster को रोक लेता है और एक बहुत बड़ा Blast होता है Carter का होश आता है तो Watcher कहता है सब कुछ ठीक हो गया है मैंने काहोरी को उसके उनिवर्स में भेज दिया है और हम देखते हैं Stephen Strange खुद की कुरबानी दे के Christine and उसके उनिवर्स को रीविल्ड कर दिया है Watcher बताता है Strange न अपने उनिवर्स को तो रीविल्ड कर दिया पर sadly उसने इस उनिवर्स में जनम ही नहीं लिया ये सुनके Carter दुखी हो जाती है और पूछती है तुम्हें ये सब पता था न वाचर वाचर कहता है हाँ पता था पर इस बार मुझे इंटर्वीन करने का ज़रूरत नहीं था क्योंकि इस उनिवर्स के पास Captain Carter थी दिन वाचर Carter को उसके उनिवर्स में छोड़ने का बात करता है और Carter बताती है चलो इस बार एक लंबा रूट लेते हैं और हम सामने लोकी का बनाया हुआ मल्टिवर्सल ट्री देखते हैं और इसके साथ ये एपिसोड खतम होता है तुम्हें ये फाइनल एपिसोड कैसा लगा कॉमेंट पे जरूर बताना बहुत लोगों का मिक्स रियक्शन हो सकता है मुझे पता है पर मुझे ये एपिसोड कमाल का लगा और बहुत एक क्रेजी लगा और मेरे एक्स्प्लेनेशन अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत बूलना अब तक डेटपूल और लोगों के मज़ेदार एडवेंचर देखने के लिए लेफ्ट वाले और प्रिवेस एपिसोड देखने के लिए राइट वाले वीडियो पे क्लिक करके तुम देख सकते हो